फ्रेंड्स, इस वीडियो के एंड में वन से लेकर के फाइव तक आपको हमें रेटिंग देनी है। इस बेसिस पर देनी है कि आज तक आपने हमारी वीडियो से कितना सीखा है, आपने हमारी वीडियोस को कितना पसंद किया है और आपको हमारा कंटेंट कितना पसंद आया है। फ्रेंड्स, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक का सफ़र कितना टफ रहा होगा और ये सफ़र हमने अगर तय किया है तो उसके पीछे कौन लोग रहे होंगे, ये सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ और आप लोगों को मैं कनेक्ट कर रहा हूँ अपने इस सफ़र में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये वाली वीडियो बनाई। इस वीडियो में मैंने राखी रानी को कैमरा पकड़ाया, उन्होंने कैमरा पकड़ करके ये वीडियो शूट करी। तब हम हमारे पास कोई नॉलेज नहीं थी, कोई आइडिया नहीं था कि कैसे पढ़ाया जाता है। ये बोर्ड भी तब पहली बार आया था। इस, इस बोर्ड पे वो पहली वीडियो थी, इस सेटअप पे वो पहली वीडियो थी जो आपने देखी थी। लेकिन उस वीडियो को भी हज़ार से ज़्यादा लोगों ने देखा, मोर देन हंड्रेड लोगों ने उसको लाइक किया। हमें इस चीज़ से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिली। हमें पता था कि बहुत सारी कमियां हैं, लेकिन एक चीज़ हमारे माइंड में ज़रूर थी कि आप लोगों के लिए जो कुछ हम लोग कर सकते हैं वो हमें हर हाल में करना है। अगर हमारी वजह से आपकी लाइफ में कुछ पॉजिटिविटी आ सकती है तो इससे बड़ा कोई रिवॉर्ड हो नहीं सकता। चाहे हमारे पास जो भी रिसोर्सेज थे, हमने पूरी कोशिश करी। उसके बाद हम लोगों ने motivational videos बनाने की कोशिश करी। उसके बाद हमने बहुत सारी ऐसी वीडियोस बनाने की कोशिश करी जो रियल लाइफ में आपके थॉट्स को पॉजिटिव थॉट्स में चेंज कर सकते हैं। ऐसी सभी वीडियोज़ में मेरे पीछे बहुत लोगों का हाथ रहा, मेरी मोम का हाथ रहा, राखी रानी का हाथ रहा। इन लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। इनके सपोर्ट के बिना ये चीज़ें पॉसिबल होने वाली नहीं थी। सबको पता है एक अकेला इंसान इतना बड़ा सफ़र तय नहीं कर सकता, लेकिन इनसे भी बड़ा जो सपोर्ट रहा, इनसे भी बड़ा जो मोटिवेशन रहा, वो है आप लोगों का प्यार। उसके बिना तो कतई भी ये चीज़ें पॉसिबल नहीं थी। मुझे याद है जब एक दिन में मेरे मोर देन फिफ्टी सब्सक्राइबर जब लेस हुए थे तो मेरे दिमाग में कितना कुछ चल रहा था, छोड़ देना चाहिए, स्टार्ट करना चाहिए, दोबारा करें, क्या करें, कैसी वीडियो बनाएं, कहाँ से चीज़ें ढूंढ करके लेके आएँ। तमाम तरह की वीडियोस नेट पर अवेलेबल थी, ऐसे कर लीजिए, वैसे कर लीजिए। पचास लोग ये कहने वाले मिले, छोड़ दीजिए, कुछ नहीं होता, इन चीज़ों से कुछ नहीं बनने वाला। ऐसे ऐसे कमेंट्स करने वाले मिल गए जिन्होंने हमारे ऊपर टैग तक लगाने की कोशिश करी, आप इस पार्टी से बिलोंग करते हो, आप उस पार्टी से बिलोंग करते हो। चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगी थी फ्रेंड्स। लेकिन फिर भी एक चीज़ जो बनी हुई थी वो थी आप लोगों का साथ, और उसी साथ से ये सफ़र यहाँ तक आया है। ये वाली वीडियोस देखिए कितना ज़्यादा चेंज आता गया, कितना ज़्यादा चेंज आता गया, चीज़ें और सुधरती चली गई। कैमरा स्टैंड भी हमारे पास आया, बढ़िया क्वालिटी के कैमराज भी हम लोगों ने अवेलेबल करे, माइक सिस्टम, साउंड सिस्टम भी हम लोगों ने आपके लिए अवेलेबल करे, ताकि चीज़ें आपके लिए और बेहतर हो सकें। क्योंकि हमें पता है कि अगर हमारी वजह से कोई एक इंसान पॉजिटिव हो गया तो ये समझ लीजिए हमारी लाइफ सुधर चुकी है। इससे बड़ी चीज़ें लाइफ में, इससे बड़ा इनाम, इससे बड़ा कोई गुडविल हमारे लिए हो नहीं सकती कि जो हमें देखता है वो हमसे इंस्पायर होता। मतलब ये इतना बड़ा रिवॉर्ड होता है कि इसको एक्सप्लेन करना भी पॉसिबल नहीं है। बहुत सारे लोगों ने हमें क्रिटिकली ये भी कहा कि ये चीज़ें ठीक नहीं हैं, आप गलत करते हैं। कुछ लोगों ने हमें डिसलाइक भी दिए, डिसलाइक भी दिए मतलब ये तो लाइक का सिंबल है। कुछ लोगों ने डिसलाइक भी दिए, कुछ लोगों ने उसके बारे में सवाल भी उठाए कि सर कोई आपको डिसलाइक करता है, कोई आपका दुश्मन है। लेकिन हमने हमेशा ये माना कि दुश्मन सबसे बड़ी मोटिवेशन होती है। फ्रेंड्स तो चलो हमें मोटिवेट करते ही हैं, लेकिन जो हमारे एनिमीज़ हैं, जो हमारे दुश्मन हैं, वो सबसे बड़े मोटिवेटर होते हैं हमारे लिए, अगर पॉजिटिवली सोचा जाए तो। और मैंने लाइफ में हमेशा पॉजिटिव रहने की कोशिश करी सो that मैं अपनी पॉजिटिव थॉट्स आपके अंदर ट्रांसफ़र कर सकूँ। इतनी सारे हिंड्रेंसेस, इतने सारे पत्थर, इतने सारे रोड़े बीच में जो आए, उनको हम लोगों ने पार किया, इजीली पार किया। कई बार तकलीफ़ें हुई लेकिन हम लोगों ने पार किया just because of you, because आप लोग हमारे साथ बने रहे। एक के बाद एक सब्सक्राइबर ऐड होते गए, एक के बाद एक चीज़ें सुधरती चली गई और फाइनली हम लोगों ने आपके पास इतनी सारी चीज़ें भेजी, इतनी सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करी कि आज हमें ये फील होता है कि कितने सारे बच्चों ने हमारी वीडियोस को देख करके कितना सारा कुछ सीखा होगा और ये सोच करके भी इतना ज़्यादा रिलीफ मिलता है कि इसको एक्सप्लेन करना पॉसिबल नहीं है। सपना बचपन से मेरा कोई Youtuber बनने का नहीं था, कोई बहुत बड़ी फैमिली में, रिच फैमिली में मैंने जन्म नहीं लिया, नॉर्मल स्कूल से नॉर्मल एजुकेशन ली, कोई बहुत ज़्यादा हाई फाई पढ़ाई मैंने नहीं करी, नॉर्मल चीज़ें ही लाइफ में करी। लेकिन एक सपना ज़रूर था कि हमारी कोई फेस वैल्यू हो सके, चार लोग हमें जाने, हमें पहचाने, कुछ लोग हमसे कुछ सीख सके, कुछ लोग हमसे इंस्पायर हो सके, कुछ लोग हमारे बारे में बातें कर सके। मतलब ये चीज़ें बस हमारे दिमाग में थी, ये चीज़ें ही बस हमारी, मतलब मेरी पूरी फैमिली हमेशा से मुझे सपोर्ट करती आई है इस चीज़ में एटलीस्ट। बाकी चीज़ों में तो क्या पता क्या नहीं पता, लेकिन इन चीज़ों में ज़रूर उन्होंने सपोर्ट किया है कि अगर मेरी फेस वैल्यू बन सकती है तो मतलब उनके लिए इससे बड़ा कोई रिवॉर्ड नहीं है। मम्मी को जब मैंने बताया फर्स्ट टाइम कि मैंने ये काम स्टार्ट किया है तो उनकी आंखों में एक चमक थी और उस चमक की वजह से ना मुझे इतना ज़्यादा इंस्पिरेशन मिला, इतना ज़्यादा मोटिवेशन मिला कि ये एक्सप्लेन करने लायक चीज़ें नहीं है। बट फाइनली फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को thanks ज़रूर बोलना चाहूँगा क्योंकि आप लोगों के बिना ये चीज़ें किसी भी लेवल तक पॉसिबल नहीं हो सकती थी। आज तक आप लोगों ने साथ दिया, I hope कि आप आगे भी साथ देंगे। इस वीडियो में जब ये वीडियो एंड अप होगी तो आप एक से लेकर के पाँच तक हमें स्टार दीजिए, वन टू फाइव रेटिंग हमें दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट छोड़िए कि आपने हमारी वीडियो से कितना सीखा, किस हद तक आप लोगों को इंस्पिरेशन मिली है हमारी वीडियो से। अगर नहीं मिली है तब भी आप कम रेटिंग दे सकते हैं या कोई ऐसा कमेंट छोड़ सकते हैं, उससे भी हम लोग मोटिवेट ही होंगे और आगे चल करके लाइफ में आपके लिए बहुत अच्छा करने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए thanks. अगर नए व्यूअर हैं तो सब्सक्राइब कर लें, ओल्ड व्यूअर हैं वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और आज तक हमें सपोर्ट करने के लिए थैंक यू.